पाकिस्तान के खिलाफ चैंपिन्स टॉफी की फाइनल मैच में भारत के लिए अगर कोई अच्छी चीज देखने को मिली वो थी हार्दिक पांडिया की धुआदार बल्लेबाजी जब सभी भारतिये दिकच बल्लेबाजों ने अपने फैंस को निराश किया और टीम इंडिया को मुश्कल स्थिती में पहुंचाया तो पांडिया ही एक अकेले ऐसे बल्लेबाज रहे जो पाकिस्तान के माथे पर पसीना ला सके हार्दिक पांडिया टीम इंडिया को जीत तो ना दिला सके लेकिन उन्होंने पाकिस्तान के गेंदबाजों की पिटाई कर भारतिये फैंस के दिलों को थोड़ा सुगून जरूर पहुंचाया पांडया ने सिर्फ 43 गेंदों में 76 रन की पारी खेली इस पारी के दौरान उनके बल्ले से 4 चोके और 6 दमदार छक्के भी जड़े हलाकि इसके बाद वो रन आउट हो गये और टीम इंडिया को एक और बड़ा चटका लगा हार्दिक पांडया ने पाकिस्तान के खिलाफ फाइनल मुकाबले में भारत की पारी के 23 ओवर में शादाव खान की 3 गेंदों पर 3 दमदार छक्के लगाए और इस ओवर में 23 रन बटोरे आपको यार दिला दें कि इस टूर्णमेंट में जब भारतिय टीम लीग मैच में पाकिस्तान से भीडी थी उस मैच में भी हर्दिक पांड़ा ने लगातार तीन छक्के जड़े थे इस मैच में भारतिय पारी के 50 ओवर में पांड़ा ने ये कमाल किया था NMF News के रिपोर्ट